नमस्कार हम हाजर हैं एक ताजा अपडेट के साथ हिमाचुल के रामपुर के जूरी के पास आज लैंड स्लाइड होने के कारण नेशनल हाईवे पूरी तरह से बंद हो गया है ऐसे में किनौर पुलिस ने लोगों को शिमला की तरफ यात्रा न करने की सलाह दी है क्योंकि नेशनल हाईवे पांच अनिश्चित काल तक बंद रहेगा नेशनल हाईवे पांच पर जूरी के पास भूस खलन हुआ है पहाडी का एक बड़ा हिस्सा दरग गया है भूस खलन से किसी के हताहत होने की सूचना तो नहीं है पर कुछ गाडियों को जरूर नुकसान पहुँचा है लेंड स्लाइट के बाद से ही एनेश पांच पर यातायात प्रभावित हुआ है और एनेश को बहाल करने के लिए कारेज जारी है